एक कटोरी हरी मिर्च, एक कटोरी टमाटर, किलो भिंडी, एक प्लेट प्याज, एक चम्मच पिसी हुई मिर्च लाल, एक चम्मच हल्दी, हस्बे ज़ायका नमक। अब आप एक कढ़ाई लें, उसमें डालें 3 चम्मच cooking ऑयल। अब इसमें डालें प्याज और इसको ब्राउन होने तक भूनें। इसको हिलाते रहें ताकि ये नीचे से लगे नहीं। चूल्हे की आंच तेज़ रखें और इसको भून लें। अब ये प्याज ब्राउन हो चुकी है। अब हम इसमें डालेंगे भिंडी और इसको अच्छी तरह भून लेंगे। चम्मच हिलाते रहेंगे ताकि ये नीचे लगे नहीं।
चल।
अब इसको हिलाते रहें अच्छी तरह। ये देखें आपके सामने है। जब इसके अंदर से ये लेस ख़त्म हो जाएगी तो इसके अंदर हम दूसरा मसाला डाल देंगे।
चल।
अब इसकी लेस ख़त्म हो चुकी है। अब हम इसमें डालेंगे बाकी मसाले। अब हम इसमें डालेंगे एक कटोरी टमाटर, एक कटोरी हरी मिर्च और इसको अच्छी तरह हिला लेंगे। अब हम इसमें डालेंगे एक चम्मच पिसी हल्दी, हस्बे ज़ायका नमक और एक चम्मच लाल पिसी हुई मिर्च। अब हम इसको अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे। ये तैयार हो चुकी है। अब इसको ढाँप के और हल्की आंच करके, आंच इतनी रखें बस।
नहीं, चल।
अब हमारी भिंडी बनके तैयार हो चुकी है। अब हम आंच बंद कर देंगे। गरम गरम रोटी के साथ भिंडी और सलाद पेश है। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना मत भूलें।